मैं इसलाम अदिन खान और आप देख रहे हैं प्रहाट है शुरुआत कहते हैं आज के फटाफट खबरों की ठाने के घोड़ बंदर रोड पर आज सुबा एक टैंकर पलड गया जिसमें लोड केमिकल रास्ते पर फैल गया जिसकी वज़े से काफी ट्राफिक जाम रही आपक कि इस हाथसे में किसी के घायल होने की खबर नहीं है ठाने के घोड बंदर रोड कासर वड़ोली के जंगल में लकडी के पड़े धेर में रात के समय भयानक आग लग गई घड़ना की जानकारी मिलते ही दमकल कर्मी मौके पर पहुँच गए और आग पर किसी तरह से काबू कूपाया गया मुंबई के बोरे बली में चुरी के संदे में कुछ लोगों ने 29 साल के वेख्ती की पीट पीट कर हत्या कर दी हत्याके आरोप में चार लोगों को हिरासत में लिया है मिनित तक की पहचान प्रवेन लहाने के रूप में हुई है पुलिस आगे इसकी जांच परताल कर रही है पुलिस ने नभी मुंबई में किसानों के जानवरों को चूरी कर उनके वध करने के आरोप में 6 लोगों को गिरफतार किया है ये लोग महराश्ट के राइगर जिले में पनवेल त 2011 से पहले बने जोपड़ियों में रहने वालों को घर देगी मगर ये भी बताया जा रहा है कि ये घर मुफ्त में नहीं दिये जाएंगे इसके एवज में ढ़ाई लाक रुपे भी वसूली किया जाएगा उल्हास नगर पुलिस ने दो आरोपियों को गिरफतार किया है जो MP से देशी कटा लाकर उल्हास नगर में बेशते थे पुलिस को जब इनके बारे में जानकारी लगी तो पुलिस ने घेरा बंदी करके आसिफ नसीर शेख और तौफिक हसन शेख को गिरफतार किया है इनक मनपा को इसकी शिकायत कई दिनों से मिल रही थी जिसके बाद मनपा आईधिकारियों ने इसे कारवाई करते हुए प्रसांत कोरुनर के सामने जो अतिकरमण था उस पर कारवाई किये और उसे तोड़ दिया गया राजस्थान के रगबर खान मौब लिंचिंग मामले में समझीत धर्मेंद्र नरेश और विजय शामिल गाजियाबाद में एक दर्दनाक हाथसे में मा और बेटी की मौत हो गई है घर की छट पर कपड़े सुखाने के लिए गई थी तभी छट की रेलिंग में करंड उत्रा था और 16 महीने की बेटी ने रेलिंग जाकर पकड़ लि लेकिन डॉक्टरों ने इम्रित खोसित कर दिया है हैदराबाद में एक SUV कार ने तीन साल की सोरही बच्ची को पुचल दिया है जिसकी वज़े से उसकी दर्दनाग मौत हो गई है बच्ची की 32 वर्सिये मा ने एक आपार्टमेंट की पार्किंग में इसे सुला कर काम कर लिया है